प्रवर्तन निदेशालय ने सौ करोड़ की घूस मामले में अनिल देशमुख को भेजा समन, सुबह ग्यारह बजे पूछताछ के लिए बुलाया। अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस पर प्रधानमंत्री मोदी का ट्वीट, कहा नशा अपने साथ अंधकार, विनाश और तबाही लेकर आता है। किसान आंदोलन के सात महीने पूरे होने पर राहुल गांधी ने दिया बयान, कहा हम सत्याग्रही अन्नदाता के साथ खड़े हैं। यूपी को अपराध मुक्त करने के लिए एक्शन में योगी सरकार, मुख्तार अंसारी और अतीक अहमद जैसे माफियाओं की करोड़ों रुपए की संपत्ति जब्त। Common law admission test CLAT के उम्मीदवारों ने उठाई परीक्षा स्थगित करने की मांग, कहा जब तक वैक्सीन नहीं तब तक परीक्षा नहीं। भारत में सितंबर के महीने में दस्तक दे सकती है कोरोना की तीसरी लहर, सितंबर तक देश में छह और टीके होंगे उपलब्ध। वहीं अंतर्राष्ट्रीय खबरों में जॉर्ज फ्लॉयड के हत्यारे डेरेक चौविन को मिली बाईस साल की सजा, फ्लॉयड के परिवार ने किया फैसले का स्वागत। भारतीय सीमा से लगे तिब्बत में चीन ने शुरू की पहली बुलेट ट्रेन, चीन ने कहा विवाद बढ़ा तो सेना तक आसानी से पहुंचा सकेंगे सप्लाई। बी सी सी आई ने विदेशी खिलाड़ियों के लिए बनाए नए नियम, कहा I P L पूरा नहीं खेलने पर कटेगी फीस। और हॉटस्टार की स्पेशल सीरीज ग्रहण पर विवाद गहराया, अकाली दल के नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने जताया विरोध, कहा सीरीज में दिखाए गए कई सीन गलत जानकारियों पर आधारित, उन्नीस सौ चौरासी के दंगों पर आधारित है सीरीज।